नमस्कार, D5 channel hindi के प्रोग्राम Khulasa News ka में मैं वंदना आप सभी दर्शकों का स्वागत करती हूं। इस प्रोग्राम में हम अलग-अलग विषयों पर चर्चा करते हैं, चाहे वो विषय राजनीतिक हो, सामाजिक हो या फिर हो धार्मिक। इन्हीं विषयों पर चर्चा करने के लिए आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट प्रदीप शाही जी। शाही जी, आपका बहुत-बहुत स्वागत है।
नमस्कार मैम।
शाही जी, हरियाणा में पंचायती राज चुनाव होने जा रहे हैं, ये एक साल से लंबित हो चुके हैं, हाई कोर्ट में मामला है, क्या है पूरा मामला?
जी मैम, ऐसा है कि हरियाणा राज्य में पंचायत चुनाव बीते साल फरवरी में लंबित हो गए थे। अपना कार्यकाल पूरा होने के बाद अब ये चुनाव उस समय से न होने के कारण वहां लोगों की मांग है कि पंचायत चुनावों को पूरा करवाया जाए। इसलिए हाई कोर्ट में ये सुनवाई चल रही थी। इसकी सुनवाई होनी थी 23 सितंबर को, परंतु अब हरियाणा सरकार ने दोबारा अनुरोध किया है हाई कोर्ट से कि इसकी सुनवाई जल्दी की जाए और अब ये सुनवाई 8 फरवरी को होने जा रही है ताकि पंचायत के चुनावों को पूरा किया जा सके।
नवजोत सिंह सिद्धू जोरों शोरों से चुनाव प्रचार में लगे हुए हैं और उनका इंटरेस्टिंग तरीके से विरोध किया जा रहा है। किस तरीके से विरोध किया जा रहा है उनका?
जी मैम, अमृतसर नॉर्थ की सीट बेहद हॉट सीट हो चुकी है। इसका मुख्य कारण कि कांग्रेस की ओर से नवजोत सिद्धू और अकाली दल की ओर से विक्रम सिंह मजीठिया चुनावी मैदान में हैं। दोनों आमने सामने हैं, इस कारण ये चुनाव बहुत ही रोमांचक स्थिति में पहुंच चुका है। दोनों ही प्रत्याशी अपनी तरफ से पूरा जोर लगा रहे हैं ताकि मतदाताओं को रिझाया जा सके। इसी कड़ी के तहत नवजोत सिद्धू ने चुनाव प्रचार शुरू किया और डोर टू डोर के तहत वो घर-घर जाने का काम कर रहे थे। उनके कार्यकर्ता, उनके समर्थक आगे घर खुलवाने का काम कर रहे थे ताकि नवजोत सिद्धू से लोगों की आपसी रूबरू करवाया जा सके। परंतु एक क्षेत्र में ऐसा हुआ कि नवजोत सिद्धू के समर्थक जब दरवाजा खुलवाने पहुंचे तो लोगों ने वहां के अपने दरवाजे नहीं खोले। इतना ही नहीं, महिलाओं ने हाथ में बेलन लेकर उनका विरोध भी किया। यह सबसे रोमांचक स्थिति बन गई थी और वहां से नवजोत सिद्धू बिना मिले ही और बिना प्रचार किए ही वापस लौटना पड़ा।
सबसे बड़ी उम्र के उम्मीदवार प्रकाश सिंह बादल, उनकी तबीयत खराब हो गई है, उन्हें पीजीआई भर्ती करा गया है, क्या है पूरी खबर?
जी मैम, लंबी से पूर्व मुख्यमंत्री सरदार प्रकाश सिंह बादल, जो कि भारत के सबसे उम्र दराज उम्मीदवार के तौर पर अपनी पहचान बना चुके हैं, वो चौरानवे वर्ष के हैं। उनकी तबीयत खराब होने के चलते उन्हें पीजीआई में भर्ती करवाया गया है।
जानकारी ये भी मिल रही है कि वो रूटीन चेकअप के तौर पर पीजीआई दाखिल करवाए गए हैं, क्योंकि बता दें आपको कुछ समय पहले उनको कोरोना हो गया था। महामारी के कारण इनको अब दोबारा पीजीआई में भर्ती करवाया गया है ताकि उनकी सेहत की पूरी छानबीन की जा सके। जी मैम।
जुनून क्या क्या नहीं करवाता, ऐसी ही एक खबर राजस्थान के गंगानगर से है, जहां पर एक इंसान ने अपने घर की तीसरी मंजिल पर ट्रैक्टर रखवाया है। क्या है पूरी इंटरेस्टिंग खबर, जानते हैं शाही जी से।
जी मैम, राजस्थान के श्री गंगानगर से एक बेहद ही रोमांचक खबर सामने आई है। NRI अंग्रेज सिंह ने घर की तीसरी मंजिल पर अपने ट्रैक्टर को, जो कि 33 साल पुराना था, उससे बहुत बेहद लगाव था, उसको डिस्पोज ऑफ करने की जगह उन्होंने अपने घर की तीसरी मंजिल की छत पर ही रखवाने का फैसला किया। इस पर उनके लाखों रुपए खर्च आए। उन्होंने उस ट्रैक्टर की पूरी रिपेयर करवाई, उसको रंग रोगन करवाया, उसको मशीन के जरिए छत पर तीसरी मंजिल पर रखवाने का काम किया। इस काम के लिए उन्होंने ट्रैक्टर में एक रिमोट कंट्रोल भी लगवाया है ताकि वह रिमोट कंट्रोल से ट्रैक्टर को रोजाना चला सकें, ताकि वह ट्रैक्टर लंबे समय तक अपनी आयु पूरी कर सके। यह है एक खास खबर।
पंजाब चुनाव में कांग्रेस के खुद के उम्मीदवार उनके लिए सरदर्द बन गए हैं, कैसे और वो उम्मीदवार कौन-कौन से हैं?
जी मैम, पंजाब में चुनाव बहुत जोरों से चल रहे हैं। हर राजनीतिक दल के लिए बागी उम्मीदवार परेशानी का सबब हमेशा से ही बनते आए हैं, परंतु इस बार कांग्रेस के लिए कुछ खास सिरदर्दी पैदा हो गई है। वो उसका मुख्य कारण कि यहां के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी के भाई डॉक्टर मनोहर सिंह ने बस्सी पठाना से बतौर आजाद उम्मीदवार अपनी ताल ठोक दी है। कांग्रेस की ओर से उनको बिठाने की काफी कोशिश की गई, परंतु डॉक्टर मनोहर सिंह ने वहां से कांग्रेस के प्रत्याशी गुरप्रीत सिंह जीपी के खिलाफ आजाद उम्मीदवार अपना नामांकन दाखिल कर दिया। इसी कड़ी के तहत कैबिनेट मंत्री सुल्तानपुर से कैबिनेट मंत्री राणा गुरजीत सिंह के बेटे राणा इंद्र प्रताप सिंह ने भी आजाद उम्मीदवार अपनी ताल ठोक दी है। यहां पर राणा गुरजीत सिंह अपने बेटे की मदद करते हुए दिखाई दे रहे हैं। वहीं भदौड़ में भी डिप्टी स्पीकर अजैब सिंह भट्टी को टिकट न मिलने के कारण उन्होंने अपनी पत्नी मंजीत कौर को चुनाव में उतार दिया है। अब ये तीनों प्रत्याशी क्या स्थितियां कांग्रेस के लिए पैदा करेंगे, इसका फैसला 20 फरवरी को होने वाले मतदान में होगा और सही स्थिति 10 मार्च को चुनाव के परिणाम आने पर ही पता चलेगी।
पंजाब चुनाव की ही बात करें तो चुनाव में दखल अंदाजी पाक की सामने आ रही है। एक बार फिर से पाक चुनाव में दखल अंदाजी कर रहा है। ऐसा ही कैप्टन अमरिंदर सिंह को लेकर अरुषा ने बयान दिया, वो बयान क्या है?
अरूसा ने पाकिस्तान की जो पत्रकार हैं उनके लंबे समय से कैप्टन अमरिंदर सिंह के साथ घनिष्ठ संबंध सामने रहे हैं। इसी कड़ी के तहत पंजाब में चुनाव जो हो रहे हैं, इस बार कैप्टन अमरिंदर सिंह कांग्रेस की जगह पंजाब लोक कांग्रेस के बतौर प्रधान पटियाला से चुनावी मैदान में हैं। अरूसा ने एक बार फिर कहा है कि वे कैप्टन अमरिंदर सिंह ही एक सफल प्रत्याशी हैं और जो सही कैप्टन के रूप में ही लोगों को नुमाइंदगी दे सकते हैं। वहीं एक बात आपको बता दें कि कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कुछ दिन पहले भी अपने एक बयान में कहा था कि वे पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान नवजोत सिद्धू को मंत्री बनाने के लिए उन पर दबाव डाल रहे हैं। इस तरह की घटनाएं पाकिस्तान की हर बार दखलंदाजी चुनाव में दिखाई दी, ये एक चिंता का विषय बना हुआ है। चाहे वो चरणजीत सिंह चन्नी के मामले में हो, चाहे वो नवजोत सिद्धू के मामले में हो, चाहे वो कैप्टन अमरिंदर सिंह हो या फिर अरूसा का बयान। जी मैम।
शाही जी, आपने विभिन्न विभिन्न विषयों पर अपना प्रतिक्रम रखा, आप यहाँ आए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
कल फिर से आपके सामने हाजिर होंगे नई खबरों के साथ प्रोग्राम Khulasa News ka में। तब तक के लिए धन्यवाद।